हलो प्रेंट्स माफ़ निम इस अन्राधाश सिंह आज की इस वीडियो लेक्टर में मैंने कुछ डेली लाइफ में बोले जाने वाले सेंटेंसेश को बताया है आप इस वीडियो को पूरा देखें आपको इस वीडियो से कुछ नया जरूर सीखने को मिलेगा तो चलिए शुरू करते हैं पहले sentence के साथ पहला sentence है बहुत दिखने में कैसी है How does she look like? Next है बस वैसे ही Just because Next है दूसरों की बुराई करना बन कर दो Stop speaking ill of others Stop speaking ill of others इसको हम ऐसे भी बहु सकते हैं Stop condemning others Condemned का मतलब होता है किसी की बुराई करना Next है पीछा चूटा उससे Good redance to him Next है आराम से तुम अपनी जुबान जला लोगे Be careful, you will burn your tongue Be careful, you will burn your tongue Next है मेरे गाल मत कीचो Don't pull my cheeks Don't pull my cheeks इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं Do not pull my cheeks Do not pull my cheeks Next है किसने परफ्यूम लगाया या छड़का है Who has sprayed perfume Who has sprayed perfume Who has sprayed perfume Next है किसने परफ्यूम लगाया है Who has sprinkled powder Who has sprinkled powder जब perfume लगाना होता है It means कि spray perfume और जब powder चिड़कना या फिर powder लगाना होता है तो वहाँ पे हम sprinkled powder बोलते हैं Next है Glass चकना चूर हो गया The glass settled The glass settled Satter का मतलब होता है Break होना कोई भी चीज जब pieces में break हो जाती है तो वहाँ पे हम settled word को यूज करते हैं मतलब चकना चूर कोई भी चीज हो जाती है तो वहाँ पे हम settled word का यूज करते हैं Next है सपने चकना चूर हो गया Dreams settled Dreams settled Next है उमीदे चकना चूर हो गई Hopes settled Hopes settled Sattled के जो synonyms होंगे वो smash और demolish इन दोनों को भी यूज कर सकते हैं Next है कोई मुझे इस तपती गर्मी से बचाए Someone save me from this sweltering heat Someone save me from this sweltering heat Next है वहां मत जाको Don't peep there Don't peep there Next है मेरा एक मिनट लाग के बराबर है My time is extremely precious My time is extremely precious Next है आज मैं वहां जाने की इस्तिती में नहीं हूँ I am not positioned to go there today I am not positioned to go there today Next है वह मेरे पडोस में रहती है She lives next to me She lives next to me Next है यह मुपत का है It is free of charge It is free of charge Next है मैं हर बड़ी में दोड़ गया I ran away in hurry I ran away in hurry तो यह थे कुछ ऐसे sentences जो कि हम अपनी daily life में बोलते हैं I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ नया जरूर सीखने को मिला होगा वीडियो से अगर कुछ नया सीखने को मिला है तो इस वीडियो को like करें और share करें अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करना ना बोले मिलते हैं next वीडियो में thank you so much